Bollywood से लेकर आम लोगों के बीच धर्मेंद्र की ईमानदारी के किस्से खूब मशहूर हैं। उनकी इस ईमानदारी की झलक उनके बच्चों से लेकर उनके नाती पोतों तक में दिखती है। जमाना जानता है कि धर्मेंद्र के चरित्र पर कभी कोई उंगली नहीं उठा सकता, लेकिन अब जावेद अख्तर ने उनके ऊपर पूरी कीचड़ ही उछाल दी है। जावेद अख्तर ने धर्मेंद्र पर ऐसा आरोप लगाया है कि सुनकर धर्मेंद्र आग बबूला हो गए हैं और उन्होंने जावेद अख्तर को ऐसी फटकार लगाई है कि समाज में उनकी थू-थू हो रही है। दरअसल हाल ही में जावेद अख्तर ने एक इंटरव्यू में अमिताभ बच्चन की पहली सुपरहिट फिल्म जंजीर का जिक्र किया था। साथ ही उन्होंने ये भी बताया था कि अमिताभ बच्चन से पहले ये फिल्म धर्मेंद्र को ऑफर की गई थी, लेकिन उन्होंने इसे रिजेक्ट कर दिया था। जावेद अख्तर ने अपने इंटरव्यू में कहा, अमिताभ जंजीर के लिए आखिरी पसंद थे। ये फिल्म धर्मेंद्र के लिए लिखी गई थी, लेकिन बाद में उन्होंने किसी वजह से इस फिल्म में काम करने से इनकार कर दिया। मैं समझता हूं कि सभी ने इस फिल्म को मना क्यों कर दिया था। उस समय राजेश खन्ना भगवान की तरह माने जाते थे। फिल्म में गाने बहुत जरूरी हुआ करते थे, लेकिन जंजीर में रोमांटिक एंगल नहीं था, यहाँ तक कि कॉमेडी भी नहीं थी। इस फिल्म का हीरो शुरू से आखिर तक सीरियस और कठोर था। पर्दे पर इस तरह की चीजें पहले कभी नहीं दिखाई गई थी। जाहिर है कि स्क्रिप्ट के काफी अलग होने के कारण सभी ने इसे करने से मना कर दिया। अब जावेद अख्तर का यही बयान सुनकर धर्मेंद्र बुरी तरह से भड़क गए हैं और उन्होंने जावेद अख्तर को ट्विटर पर जवाब देते हुए लिखा, जावेद कैसे हो, दिखावे की इस दुनिया में हकीकत दबी रह जाती है। जीते रहो, दिलों में गुदगुदाना खूब आता है। काश सिर चढ़ के बोलने का जादू भी तुमने सीख लिया होता। दरअसल धर्मेंद्र ने कुछ साल पहले ही जंजीर छोड़ने की वजह आपकी अदालत शो में बताई थी। तब उन्होंने कहा था कि उनकी कजन सिस्टर थी जिन्होंने क्रोधी फिल्म बनाई थी। उन्होंने इस फिल्म के लिए डायरेक्टर प्रकाश मेहरा को अप्रोच किया था, लेकिन उन्होंने इसे करने से मना कर दिया। जब प्रकाश मेहरा जंजीर बना रहे थे तो उन्होंने ये फिल्म धर्मेंद्र को ऑफर की। तब कजन बहन ने आकर धर्मेंद्र को कसम दी कि वो प्रकाश मेहरा की फिल्म जंजीर ना करें और इसी वजह से धर्मेंद्र को फिल्म छोड़नी पड़ी। हालांकि वो ये फिल्म करना चाहते थे, लेकिन धर्मेंद्र हमेशा से रिश्ता निभाते थे और उन्होंने इस कसम को माना और बहन से रिश्ता निभाकर फिल्म को छोड़ दिया। फिलहाल धर्मेंद्र के ये सच बताने के बाद भी जावेद अख्तर ने उन पर कीचड़ उछाल दिया। इस पर आप क्या कहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।